SSTP classes में स्वागत है बच्चों। अभी आप बारहवीं राजनीति शास्त्र का महत्वपूर्ण सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर पढ़ रहे हैं। आज का महत्वपूर्ण प्रश्न है, शिमला समझौता क्या है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि 2009, 15, 16, 19 में पूछा गया प्रश्न है। पहले उत्तर से जाते हैं। भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ 1971 में और शिमला समझौता हुआ 2-3 जुलाई 1972 की आधी रात को। 2 जुलाई 1972 या 3 जुलाई। प्रधानमंत्री इस समय थे इंदिरा गांधी और पाकिस्तान के राष्ट्रपति थे जुल्फिकार अली भुट्टो के बीच। ये जितने भी मैंने बताए हैं ऑब्जेक्टिव बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से और कंपटीशन की दृष्टि से। अब शिमला समझौता क्या है उसके बारे में जानते हैं। 1971 में भारत पाक युद्ध के बाद 28 जून 1972 को शिमला में दोनों देशों के मध्य वार्ता होना तय हुआ। 3 जुलाई 1972 को दोनों देशों के बीच एक समझौता हो गया। इस समझौते को निम्नलिखित मुख्य उपबंध थे। कब हुआ शिमला समझौता? 3 जुलाई 1972। क्या शर्तें थी? दोनों देश परस्पर संघर्ष को समाप्त करते हैं। दूसरा पॉइंट है, दोनों ही सरकारें अपने सामर्थ्य के अनुसार एक दूसरे के प्रति घृणित प्रचार नहीं करेगी। तीसरा है, दोनों राष्ट्रों के बीच डाक तार सेवा, जल थल वायु मार्ग द्वारा पुनः संचार की व्यवस्था की जाएगी। चौथा है, शिमला समझौता के क्रियान्वयन के लिए दोनों देशों के शासन अध्यक्ष परस्पर मिलते रहेंगे। ये कैसा लगा वीडियो कमेंट में जरूर बतावे बच्चों। बहुत बहुत धन्यवाद।